Hello friends, welcome to GKPlanet. आज इस ट्यूटोरियल में हम इस दी हुई प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई फॉर्म में लिखेंगे बहुत ही कम टाइम में। तो देखिए, जैसा कि इधर दिया हुआ है कि 25 power 25 divided by 50 power 50। अब अगर इसको हमें इसके सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है तो जो बेसिक अप्रोच होनी चाहिए हमारी वो ये है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के बेस या फिर एक्सपोनेंट दो में से कोई एक चीज़ जो है मेरी वो सेम हो जाए और उसके बाद हम उसको सिंप्लीफाई करके आसानी से इसकी वैल्यू बता सकते हैं। देखिए, इसको करना ऐसे है कि न्यूमरेटर में जो बेस है वो 25 है और एक्सपोनेंट है वो 25 है, डिनोमिनेटर में जो बेस है वो 50 है और एक्सपोनेंट भी 50 है। अब अगर मैं इस न्यूमरेटर में जो वैल्यू दी हुई है 25, इसको I can write it like 5 square and then whole power 25। ये हुआ मेरा न्यूमरेटर का पार्ट। डिनोमिनेटर में मेरा 50 पावर 50 को मैं एज इट इज लिख देता हूं 50 पावर 50। अगेन अब मैं क्या करूंगा, ये जो यहां पर 5 स्क्वायर है इसको मैं बाहर वाली पावर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो न्यूमरेटर में मेरा हो गया 5 पावर 50 और डिनोमिनेटर में मेरा हो गया 50 पावर 50। अब यहां पर एक चीज आप देखिए कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में जो पावर है वो सेम है। जब पावर मेरी दोनों में सेम है तो I can write it like 5 divided by 50 whole power 50। Now this 5 divided by 50 is nothing but 1 upon 10 whole power 50, और this 1 upon 10 can be written as 10 power minus 1 and again the whole power is 50. अब इस माइनस वन को मैं मल्टीप्लाई करूंगा बाहर वाली पावर से, so the answer would be 10 power minus 50। So this would be our answer. So thank you for watching.